सभी को नमस्कार। आज हम Kanyadan कविता इसका क्विक रिवीजन करते हैं, तो ज़्यादा देर ना लगाते हुए हम शुरू करते हैं अपना आज का रिवीजन। सबसे पहला हमारा प्रश्न आ जाता है कि Kanyadan कविता किसने लिखी है या यह किसकी रचना है? तो इसका सही जवाब है कि यह ऋतुराज जी के द्वारा लिखी हुई एक कविता है और इस कविता में आधुनिक समाज के बारे में बताया गया है, जिसमें माँ और बेटी के घनिष्ठ संबंधों की चर्चा हुई है। प्रश्न आ जाता है कि माँ बेटी को कौन सा पाठ पढ़ाना चाहती है? तो यहाँ पर माँ बेटी को जीवन के यथार्थ का पाठ पढ़ाना चाहती है। लेखक के अनुसार एक माँ की अंतिम संपत्ति क्या होती है? यहाँ पर यह प्रश्न भी आ जाता है। तो उसकी अंतिम संपत्ति उसकी पुत्री होती है, यानी कि उसकी बेटी जो होती है उसकी अंतिम संपत्ति होती है। कविता में बेटी का स्वभाव कैसा था? तो यहाँ पर हम ये कहना चाहेंगे कि कविता में बेटी का स्वभाव भोली भाली बेटी का है और उसे दुनिया की ऊंच नीच की समझ नहीं है। प्रश्न है कि भारतीय समाज में लड़की का दान से क्या तात्पर्य है? लड़की का दान जो होता है उसे हम कन्यादान भी कहते हैं, या लड़की का विवाह जो होता है उसे लड़की का दान यहाँ पर कवि ने कहा है। यहाँ पर पाठिका किसे कहा गया है? पाठिका यहाँ पर लड़की को कहा गया है। लड़की को क्या करना नहीं आता था? कवि के अनुसार लड़की को दुखों की भयानकता को समझना नहीं आता था, यानी कि समाज में जो वर्तमान स्थिति लड़कियों की चल रही है उसके बारे में वह जागरूक नहीं थी, क्योंकि वह अभी बहुत छोटी है और उसे दुख कैसे होते हैं, उनका दर्द कैसा होता है, उसकी भयानकता क्या होती है, उनका कोई भी ज्ञान नहीं है, उसकी कोई भी समझ नहीं है। जीवन के प्रतीक क्या हैं? लेखक के अनुसार प्रश्न आ जाता है कि जीवन के प्रतीक क्या हैं, तो आग और पानी जो है यहाँ पर जीवन के प्रतीक हैं। वस्त्र और आभूषण नारी जीवन में क्या है? वस्त्र और आभूषण नारी जीवन में शाब्दिक भ्रमों की तरह है, यानी कि केवल वो भ्रमित करने के लिए बनाए गए हैं। किसी भी स्त्री को वस्त्र और आभूषण आकर्षित करते हैं और यह उन पर एक तरह का बंधन बनाने के लिए, उन्हें बांधे रखने के लिए होते हैं, ऐसा कवि का मानना है। लड़की की माँ लड़की से क्या उम्मीद रखती है? वह क्या क्या उम्मीद रखती है? वह रखती है कि लड़की घर गृहस्थी के काम करेगी, शोषण का शिकार नहीं होगी और ये सब करने के बाद भी अपनी स्वतंत्रता को बनाए रखेगी। यानी कि वह लड़की से तीन आशाएँ रखती है, उम्मीद रखती है।
लड़की होने का, का क्या तात्पर्य है? कवि के अनुसार लड़की होने का तात्पर्य है भोलापन, सरलता, कोमलता और साथ ही समर्पण। ये चारों चीजें लड़की होने का तात्पर्य है। कन्यादान कविता में कवि ने कथन को किस शब्द शक्ति के प्रयोग से गहनता और गंभीरता प्रदान की है? कवि ने लाक्षणिकता के आधार पर यहाँ पर शब्द शक्ति जो है लाक्षणिकता शक्ति का प्रयोग करके इसे गहनता प्रदान की है, कविता को गंभीरता प्रदान की है। प्रश्न आ जाता है कि कन्यादान कविता में कौन सा काव्य गुण विद्यमान है? तो यहाँ पर प्रसाद काव्य गुण जो है वह विद्यमान है। कन्यादान कौन सी रचना है? तो कन्यादान कविता के रूप में लिखी गई है, तो यह कविता की प्रकार की एक रचना है। जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो, यह जो शब्द आए हैं इस कविता में, इनमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। जैसे शब्द का प्रयोग हुआ है इसलिए यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। वस्त्र और आभूषण शाब्दिक भ्रमों की तरह बंधन है स्त्री के जीवन को, इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें उपमा अलंकार का प्रयोग किया गया है। कविता में माँ पुत्री को किस तरह रहने को कहती है? तो माँ पुत्री को सचेत और सजग रहने को कहती है। साथ ही यहाँ पर एक और इस तरह का प्रश्न भी आ जाता है कि आग किसके लिए है? आग रोटियां सेकने के लिए है। धुंधले प्रकाश की पाठिका कौन है? तो धुंधले प्रकाश की पाठिका यहाँ पर बेटी है। माँ ने किसे देखकर ना रीझने के लिए कहा? माँ ने चेहरा देख करके ना रीझने के लिए कहा। माँ को अपनी बेटी कैसी लगती है? माँ को अपनी बेटी अंतिम पूंजी के जैसे दिखाई देती है। प्रश्न आ जाता है कि कन्यादान कविता में कौन सा छंद है? अतुकांत छंद यहाँ पर प्रयोग किया गया है, यानी कि जिसके अंतिम शब्द मेल ना खाते हों ऐसे छंद का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। कन्यादान कविता में लड़की को किसकी पाठिका कहा गया है? तो यहाँ पर उसे धुंधले प्रकाश की पाठिका कहा गया है। कन्यादान कविता में माँ को अपनी बेटी अंतिम पूंजी जैसी दिखाई देती है। कविता में प्रामाणिक किसे कहा गया है? प्रामाणिक यहाँ पर दुख को कहा गया है। माँ ने अपनी बेटी को किस रूप में देखा? उसे पाठिका के रूप में देखा। पाठिका क्या होता है? पढ़ने वाली के रूप में देखा। स्त्री के बंधन कौन कौन से हैं? तो स्त्री के बंधन हैं वस्त्र और आभूषण। आज के क्विक रिवीजन में हमने इस कविता की मुख्य बातें और मुख्य मुख्य प्रश्न जो है वह सुने। इसी तरह के और प्रश्न सुनने के लिए आप चैनल पर जाकर के देख सकते हो और कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताना कि कौन से चैप्टर के इसी तरह के प्रश्न आप सुनना पसंद करते हैं। Thank you for watching.